नमस्कार सांतियों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागते बहुत सारे दोस्तों के कमेंट बहुत ज़्यादा आ रहे थे कि हम कामर्स वालों को आप भूल गए हैं तो यहाँ पर हम लेका सास्त्र का जो पेपर होने वाला है कक्चा बारवी का वार्शिक परिक्चा मद्यप्रदेश बोर्ड का तो इस्टुडेंट्स आजाए सभी लाइव क्लास में आप लोगों के लिए हम वीडियो लेकर आ चुके हैं यह सेट यहाँ पर हम देखने वाले हैं एशेट का पूरा सोलिशन A to Z सभी प्रिशनों का यहाँ पर उत्तर हम देखेंगे तो जल्दी से सभी दोस्ते एक बार इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को शेर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको और भी जो वीडियो आएंगे उनका नोटिपिकेशन मिल सके इसके बाद आपको B, C, D का सेट जो है वो भी आपको सुलिशन करवाया जाएगा तो आप सभी दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेर करिए अपने दोस्तों को और वीडियो को लाइक नहीं कर रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए आईए इस्टूडेंट्स हम स्टार्ट करते हैं पहले कोश्चन से और इसका पूरा सुलूशन हम देखते हैं वीडियो को लाफ्ट तक ज़रूर देखिएगा अच्छे नमबर अगर आप प्राप्त करना चाहते हो चलिए श्टार्ट करते हैं पहले कोश्चन से चलिए कोश्चन के फा Comics पहला पूरा पूजी के वेभग जोकी अंसधरियों से वास्तव में प्राप्त कर लिया गया है कहलाता है तो ये खेलाता है सांतियो प्रदत्त पूजी अगर इन ओप्सनों में आप लोगों को अगर अंसर याद है तो आप भी लायूचेट में इसका अंसर बता सकते हैं अगला कोश्चन अंसो के हरण पर अंस पूजी खाता डेविड होगा तो खाता आपका होगा अंसो के याचिक मुल्य से नेक्स्ट कोश्चन कमपनी के इस्तिती विवरण का प्रारूप कमपनी अधिनियम 2013 की किस अनुसुची में दिया गया है नेक्स्ट कोश्चन आपका रहेगा चोता वाला ओसत वसुली का संबंद है तो ओसत वसुली का जो संबंद होता है वो होता है सुद्ध उदार विक्री से अगला कोश्चन है अमारा पाच्वा बेचे गए माल की लागत 20,000 है वो ओसत इस टॉक 8,000 है तो इसकंद आवर्त अनुपात होगा तो इसकंद आवर्त अनुपात आपका जो होगा सांत्यू वो हो जाएगा आपका दो पाइंट पाँच गुणा ठीक है डाई गुणा आपका हो जाएगा अगला कुश्चन चटा रोकर पिर्वा विवरान संबंदित है तो रोकर पिर्वा विवरान जो संबंदित होता है साथियो यह होता है एस तिरी से प्रिष्ण क्रिमांग दूसरा देखेंगे रिक्तिस्तानों की पूर्ती कीजिए पहला कुश्चन है आपका साजेदारी का दाईत होता है साजेदारी का जो दाईत होता है वो होता है इस खालिस्तान मा जाएगा आसीमित क्या हो जाएगा आसीमित आपका हो जाएगा ठीक है दूसरा देखेंगे, निवरित साजेदार को देरासी का किस्तों में भुक्तान करने पर खाता खोला जाता है, तो जो खाता है, वो खोला जाता है, इस खाते का नाम होता है, साजेदार का रिन खाता, ठीके, इस खाते का नाम क्या होता है, साजेदार का रिन खाता, ठीके, प्रजेदार के प्रवेश पर यदि ख्याती पहले से पुस्तकों में विद्यमान है तो ख्याती होगी पुराना अनुपात में विवाजित क्या लिखोगे पुराना अनुपात में विवाजित अगला खालिस्तान वसुली खाता प्रकर्टी का खाता है जो वसुली खाता होता है ये आपका नाम मात्र केसा नाम मात्र लिख रहा हूँ ये नाम मात्र नाम मात्र प्रकरती का खाता है नाम मात्र ठीके नाम मात्र अगला पाच्वा सबी साजेदारों का दिवालिया होना फर्म का समापन है तो ये फर्म केसी फर्म अनिवारी अनिवारी फर्म का क्या हो जा नेक्स्ट कुश्यन आपका छटा वाला खाली इस्तान में आप लिकोगे पूर्वा अधिकार क्या लिकोगे पूर्वा अधिकार अंसो पूर्वा अधिकार अंसो पर लाबांस किदर निश्चित होती है ठीके अगला कुश्यन है सात्वा इसमें आ जाएगा परिवर्तन शील परिवर्तन शील रिन पत्र अंसों में परिवर्तित किये जा सकते हैं तो ये तो गए हमारे कालिस्तान अब देखेंगे हम प्रिश्न किर्मांग थर्ड वाला तो इसमें हमारा कुश्चन नमबर सही जोड़ी बना कर लिखिए देखिए जितने भी स्टुडेंट्स हमारे 12 वाले इस वीडियो को देख रहा हैं आप सभी एक बार इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेर कर दे और चैनल पर पहली बार आयों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा ताकि आगे भी सिप्रकार अपडेट आपको मिल सके ओल इस्टुडेंट्स शेर कर देंगे चलिए देखते हैं हमारा प्रिश्ण किर्मांग तीन का सोलुशन पूर्व मूल्यांकन पर हानी तो इसको आप मिलाओगे पूंजी खाता डेविट किस से मिलाओगे पूंजी खाता डेविट से ठीके यहां पर उपर से नीचे वाले से और सामान्य लाप से अधिक क्या करता है अधिलाप करता है ठीके सामान्य लाप की गनना वी नियोजित इसको मिलाओगे किससे वी नियोजित पुझी से अगला आहरन पर ब्याज गुनन फल विदी से साजेदार का प्रवेश इसको मिलाओगे पुनर गटन से और एएस 26 को आप मिलाओगे ख्याती का लेकांकन उपर वाले से मिलाना है अब हम देखेंगे सत्य फत्य सत्य फत्य देखना है गलती किसी प्रकार की नहीं करना है देखेंगे आप पहला वाला साजेदारी व्यावसाई का उद्देश ये वेदानिक होना चाहिए बिल्कुल इसमें आपका क्या हो जाएगा सत्य हो जाएगा ठीके अगला देखेंगे नए साज़दार के प्रवेश पर उसके द्वारा पुंजी लाना अनिवारी है जी नहीं असत्य लिखेंगे इसको अगला रिन पत्र अल्प कालिन प्रिकरती क्या होते हैं जी नहीं दिर्ग कालिन होते हैं या सत्य हो जाएगा अगला चोटा रिन पत्र धारी कंपनी के वास्तविक स्वामी होते हैं तो ये भी क्या हो जाएगा आपका असत्य हो जाएगा अगला फरनीचर की विक्री एक वी नियोग क्रिया है तो इसमें आपका क्या हो जाएगा सत्य हो जाएगा और गेर चालू संपत्तियां कमपनी के दीर्ग कालिन वी नियोग है बिलकुल सत्य चीके स्टुडेंट्स यह हो गए आपका सत्य फत्य अब हम देखेंगे यहाँ पर एक सब देखवाक्य में उत्तर जैसे कि आप यहाँ पर कॉश्चन आपके है साजेदारों के मद्य लिकित समझोते को क्या कहते हैं चीके तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और इसता ही पूँजी पद्यती में पूँजी खाता सदे कोन सा सेज प्रदर्शित करता है चीके और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रिश्ने किर्मांग थर्ड का उत्तर और ये फोर्त का कंपनी के नाम को अनुमोदित कोन करता है और संचे एवं आदिक को कंपनी के चिट्टे में किस सीर्षक के अंतरगत धर्साया जाता है ये कोशन आपके साथ है इन कोशनों के अंसर आप यहाँ पर इस्क्रίν पर देख पाते हैं देख लीजिए ठीके अभी मैं इनके अंसर आपको थोड़े क्या है बड़े हैं तो अभी मैं लिख कर बता रहा हूँ आप लोगों को ठीके वीडियो को लाफ्ट तक देखिएगा अभी तक वीडियो को लाइक नहीं कर सांति अपने प्रेंट्स को शेयर कर दो क्योंकि सांतियों अब आपको सभी कोशन नमबर 6 से लेकर 23 तक संपूर्ण सोलुशन करवा रहा हूं ठीके देखिए एक बार कोशन देख लीजिए सभी कोशन आप पढ़ लीजिए स्क्रिन सोट ले लो पीडिये आपको टेलिग्राम बताया था प्रिशन नमबर 5 में आपको साथ कोशन मैंने बताया थे साथवा कोशन का पहले का अंसर हो जाएगा साज़ेदारों के मद्ये लिकित समझोते को साज़ेदारी समलेक कहा जाता है ठीके दूसरा वाला इस्ताइप पूंजी पद्धिती में पूंजी खाता क्रेडिट मतलब जमा सेज प्रदर्सित करता है तीसरे वाले में साज़ेदारी समलेक के अबाव में साज़ेदा तो यहां पर आप इस्क्रीन सोट लेक अगर इनको पढ़ लेना अब कोशन नमबर हमारा जो छटा था उसका उत्तर देख लीजिए ये छटे का उत्तर है ठी ठीके पूरा सोलुशन के साथ ये दसवे का उत्तर अतो अवाला भी आपको मिल रहा है ये ग्यारवे का उत्तर ये बारवे का उत्तर अच्चे से पीडियव आपको टेलेग्राम पर मिल जाएगा तेरवा अतो अवाला भी देख लीजिए ये चवदवा का उत्तर पूरा सो आगे भी इसी प्रिकाड वीडियो लेकर आने वाला हों 19 आप ये 20 आप अच्छे से वीडियो को रोक रोक कर देख लेना पूरा 21 का ये 22 का वीडियो को अगर रोक लेंगे आप तो अच्छे से नोट कर सकते हैं ठीक है और ये PDF में आपको टेलिग्राम पर देदूगा ये 23 का उत्तर ये मतलब पूरा हल आपका हो चुका है पेपर का ठीक है पूरा सोलुशन अपने सभी दोस्तों तक जरूर पहुचाईएगा वार्सिक पेपर में अच्छे अंग पर राप्त करना है तो आप सभी दोस्तों को एक बाद शेयर कर दीजगा 2023 का जो पेपर है आपका बहुत अच्छा आपका पेपर जाएगा सांतियो मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में आने में फिर भी आप लोगों के लिए वीडियो बनाया गया है तो आप सभी स्टूडेंट्स एक बाद शेयर कर दीजगा ठीक है मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद